नमस्कार, News@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं Amrit Upadhyay. आइए जल्दी से आज की हेडलाइंस पर नजर डालते हैं। श्यामजी कृष्ण वर्मा की जयंती पर प्रधानमंत्री ने किया याद। गुजरात में हुआ था जन्म, ब्रिटेन में बैठ के लड़ी थी आजादी की लड़ाई। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया Herstart प्लेटफॉर्म लॉन्च, महिलाओं को मिलेगी मदद। साल 2016 में लॉन्च हुई थी स्टार्टअप योजना। और फिजिक्स के नोबेल की हुई घोषणा, क्वांटम फिजिक्स ने दिलाई जीत, तीन वैज्ञानिकों ने साझा किया पुरस्कार। खबरों की शुरुआत करूं उससे पहले मैं आपको फिर बता दूं कि अगर आप इस बुलेटिन को पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहते हैं तो amrit upadhyay 007 इस टेलीग्राम चैनल पर जाइए, जहां इसकी पीडीएफ रोजाना मिलती है। चलिए खबर शुरू करें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्यामजी कृष्ण वर्मा की जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित की। उनका जन्म 4 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को गुजरात के कच्छ जिले के मांडवी में हुआ था। भारत में शिक्षा हासिल करने के बाद वे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में संस्कृत पढ़ाने के लिए गए थे। उन्होंने इंडिया हाउस की स्थापना की, साथ ही इंडियन सोशलिस्ट जर्नल पब्लिश किया। इंडिया हाउस ब्रिटेन में क्रांतिकारी गतिविधियों के लिए एक अहम प्लेटफॉर्म साबित हुआ। साल 1907 में वे पेरिस चले गए। इंडियन सोशलिस्ट जर्नल के जरिए उन्होंने भारत में ब्रिटिश रूल की आलोचना की। वे स्वामी दयानंद सरस्वती से प्रभावित थे, साथ ही बॉम्बे आर्य समाज के पहले अध्यक्ष भी रहे थे। साल 2010 में उनकी याद में एक मेमोरियल बनाया गया जिसे क्रांति तीर्थ नाम दिया गया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने Gujarat university flagship programme Herstart की शुरुआत की। इसके जरिए महिला उद्यमियों के स्टार्टअप वेंचर में उन्हें सहयोग मुहैया कराया जाएगा। ये राष्ट्रपति बनने के बाद द्रौपदी मुर्मू की पहली गुजरात यात्रा है। गौरतलब है कि भारत सरकार ने स्टार्टअप इंडिया प्रोग्राम 16 जनवरी 2016 को लॉन्च किया था। देश में स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिहाज से स्टार्टअप इंडिया एक्शन प्लान भी लॉन्च किया गया था। इस प्रोग्राम का मकसद देश में स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देना और देश के स्टार्टअप्स को वैश्विक स्तर के स्टार्टअप्स से जोड़ना है। इसके लिए G2G patnerships को खूब बढ़ावा दिया गया। जी टू जी से मतलब गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट पार्टनरशिप से है। इस क्षेत्र में सरकार ने इजराइल, पुर्तगाल, स्वीडन और सिंगापुर जैसे देशों से समझौते किए। आपको बता दें कि स्टार्टअप से मतलब ऐसी कंपनी से है जो अपने बिजनेस के प्रारंभिक दौर में होती है। ये किसी एक या एक से अधिक एंटरप्रेन्योर के द्वारा किसी वस्तु या सेवा की मांग को देखते हुए शुरू किए जाते हैं। शुरुआत में ये उच्च लागत और कम रेवेन्यू से शुरू होते हैं, इसलिए इन्हें कई स्रोतों से फंडिंग की जरूरत महसूस होती है।
बीते दिनों इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के संजीव चतुर्वेदी ने लाइकेन के कंजर्वेशन को लेकर एक बड़ा बयान दिया। उनके मुताबिक देश में बाघ जैसी बड़ी प्रजातियों के संरक्षण के चलते पौधों की प्रजातियों के संरक्षण को इग्नोर किया गया। इसमें भी लाइकेन की प्रजातियों के संरक्षण को बहुत पीछे रखा गया है। लाइकेन पायोनियर स्पीशीज के तौर पर जाने जाते हैं। ये पृथ्वी की सबसे पुरानी स्पीशीज में से एक हैं। संजीव चतुर्वेदी ने उत्तराखंड में लाइकेन पार्क के निर्माण में अहम भूमिका निभाई है। गौरतलब है कि भारत का पहला लाइकेन पार्क उत्तराखंड के मुनस्यारी में तैयार किया गया है। उत्तराखंड में स्थानीय तौर पर इन्हें झूला घास या पत्थर के फूल के नाम से जानते हैं। LICHENES प्रकृति में सहजीविता का प्रतीक हैं। LICHENES फंजाई और एल्गी की सहजीविता से बनते हैं। ये खुद में एक माइक्रो इकोसिस्टम है। साथ ही कीट, पक्षी, स्नेल, मेढक और छोटे जानवरों को ये आकर्षित करते हैं। ये मिट्टी की गुणवत्ता बढ़ाने में भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसके अलावा प्रदूषण के लिए बायो इंडिकेटर के तौर पर ये काम करते हैं। इस खबर की महत्ता को समझने के लिए साल 2014 में UPSC की प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए एक सवाल पर गौर करते हैं। सवाल पूछा गया था, लाइकेन जो एक नग्न चट्टान पर भी पारिस्थितिकी अनुक्रम को प्रारंभ करने में सक्षम है, वास्तव में किनके सहजीवी साहचर्य हैं? शैवाल और जीवाणु, शैवाल और कवक, जीवाणु और कवक या फिर कवक और मॉस। इस प्रश्न का जवाब भी कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। नोबेल पुरस्कारों की कड़ी में फिजिक्स के नोबेल पुरस्कार की घोषणा भी कर दी गई है। फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार तीन वैज्ञानिकों को देने की घोषणा हुई है। इनमें Alain Aspect, John F Clauser और एंटन जेलिंगर शामिल हैं। ये पुरस्कार Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा घोषित किए गए हैं। एलन एस्पेक्ट फ्रांस से, जबकि जॉन एफ क्लाउजर यूएसए से संबंध रखते हैं। वहीं एंटन जेलिंगर ऑस्ट्रेलिया से हैं। इन वैज्ञानिकों ने क्वांटम साइंस में एक बेहद अहम रिसर्च की है। रिसर्च में इंटेंगल्ड क्वांटम स्टेट में स्टडी की गई है। इसमें दो पार्टिकल्स अलग-अलग किए जाने के बावजूद एक सिंगल यूनिट की तरह व्यवहार करते हैं। ये पार्टिकल्स आमतौर पर फोटोन्स होते हैं। इनके द्वारा साझा की जा रही स्टेट इनकी एनर्जी या स्पिन हो सकती है। महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन ने इसी फिनोमेना को spooky action at a distance नाम दिया है। इस खोज के applications quantum computer, quantum networks और सिक्योर कम्युनिकेशन में देखे जा रहे हैं। आपको बता दें कि क्वांटम फिजिक्स में एटम, इलेक्ट्रॉन्स और फोटॉन्स जैसे पार्टिकल्स को मॉलिक्यूलर और सब मॉलिक्यूलर लेवल पर अध्ययन किया जाता है। आइए अब देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बन सकते हैं। पहला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषण का सूचक है? पफ बॉल्स, LICHENES, मॉस या फिर शैवाल। दूसरा सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत का पहला लाइकेन पार्क उत्तराखंड में है। Herstart प्लेटफॉर्म नीति आयोग की पहल है। Indian socialist journal Shyamji Krishna Varma से संबंधित है। नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग कर सही कथन या कथनों को चुनिए।
आइए अब देखते हैं पिछले बुलेटिन पर आधारित क्या प्रश्न पूछे थे मैंने और उनके सही जवाब क्या हैं। पहला प्रश्न था, एक स्थायी व स्वतंत्र निकाय है, संविधान के अनुच्छेद 324 में इसका वर्णन है। यह एक अखिल भारतीय संस्था है क्योंकि केंद्र व राज्य सरकार दोनों के लिए समान होती है। ऊपर दिया गया वर्णन किस संस्था के बारे में है? वित्त आयोग, विधि आयोग, चुनाव आयोग या फिर ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। सही जवाब है विकल्प सी यानी चुनाव आयोग। दूसरा सवाल मैंने पूछा था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। युवा 2.0 योजना युवाओं के सर्वांगीण विकास से संबंधित है। चिकित्सा के लिए नोबेल पुरस्कार स्वीडन के वैज्ञानिक स्वांते पाबो को दिया जाएगा। नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग कर सही कथन या कथनों को चुनिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक न ही दो। इसका सही जवाब है विकल्प बी यानी केवल दो, क्योंकि युवा 2.0 योजना लेखन के लिए मेंटरशिप मुहैया कराती है। आज के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। उम्मीद है आप दोनों सवालों के जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। आपसे मुलाकात होगी अब परसों यानी 6 तारीख को रात 9 बजे। अपना ख्याल रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। नमस्कार।
StudyIQ IAS। अब तैयारी हुई।